Hello dear children, today we are going to learn वर्णमाला। वर्णमाला की इससे पहले वीडियो में हमने आपको करवाया था बेटा कुछ एक्सरसाइज जो कि थी समान वर्ण मिलाओ की, यानी कि मैच की। उसके बाद हमने करवाया था बाद का वर्ण यानी कि आफ्टर। आज की वीडियो में हम आपको करवा रहे हैं बीच का वर्ण यानी कि बिटवीन। आपने लिखना है बिटवीन में, ठीक है। तो आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, जैसे कि हमने यहाँ पर भी लिखा हुआ है। फर्स्ट लाइन पे हम लिखेंगे बीच का वर्ण, ठीक है। उसके बाद हम अपनी नोटबुक में टू लाइन काउंट करेंगे और टू लाइन काउंट करके लीव करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम इधर डालेंगे काउंटिंग और फिर हम लिखना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर देखिए, जैसे कि हमने लिखा है यहाँ पे है अ, उसके बाद हमने छोड़ रखा है डैश और उसके बाद हमने लिख रखा है ई। तो आपने देखना है बेटा कि इसके और इसके बिटवीन में हमें क्या लिखना है। अब आपने देखना है कि यहाँ पर क्या आएगा, तो यहाँ पर आएगा आ, और जब हम यहाँ पे आ को फिल कर देंगे तो उसके नीचे फिर से अंडरलाइन करना है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर है ए और यहाँ पर हमने छोड़ रखा है डैश और फिर है ओ। तो अब आपने देखना है कि ए और ओ के बिटवीन में क्या आएगा, तो इसके बिटवीन में आएगा ए। तो इसी प्रकार बेटा आपने अपनी नोटबुक में भी करना है। इसके बाद आप अपनी नोटबुक ओपन करेंगे। पेरेंट्स से रिक्वेस्ट है कि बच्चों के पास लाइन खींच कर दें और जो फर्स्ट वाली लाइन है वो बच्चों के पास आप खुद लिख कर दें और काउंटिंग डाल कर दें। तो फर्स्ट लाइन में हम लिखेंगे बीच का वर्ण लिखो। तो ये वाली लाइन आप बच्चों के पास लिख कर देंगे। उसके बाद टू लाइन काउंट करके लीव करोगे, फिर काउंटिंग डालेंगे। फर्स्ट वाली रो में आप तीन लाइन खींचेंगे, सेकंड वाली रो में भी आप तीन लाइन खींचेंगे, थर्ड वाली रो में भी आप तीन लाइन खींचेंगे, फोर्थ वाली रो में भी आप तीन लाइन खींचेंगे और फिफ्थ वाली रो में भी आप तीन लाइन खींचेंगे। ठीक है, नंबर वन से लिखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे अ। क्या लिखेंगे? अ। अब हमने यहाँ पर बीच वाली जो लाइन हमने खींच रखी इसको हम ब्लैंक छोड़ देंगे, ठीक है। अब बेटा अब यहाँ पर लिखेंगे हम ई। क्या लिखेंगे? ई। ठीक है। अब वन लाइन लीव करोगे। नंबर टू पे हम लिखेंगे बेटा उ। क्या लिखेंगे? उ। बीच में जो ये लाइन हमने खींच रखी इसको हम छोड़ देंगे, अभी हम यहाँ पे फिल नहीं करेंगे। अब हमने यहाँ पर लिखना है री। क्या लिखेंगे? री। अब फिर से वन लाइन लीव करोगे। नंबर थ्री पे आएंगे, यहाँ पर हमने लिखना है ए। फिर बीच वाली लाइन को आप ब्लैंक छोड़ देंगे। री से ऋषि के नीचे आप लिखोगे ओ। अब फिर से वन लाइन लीव करोगे, नंबर फोर पे आएंगे, नंबर फोर पे हम लिखेंगे औ। फिर बीच वाली लाइन ब्लैंक छोड़ देंगे और ओ के नीचे हम लिखेंगे अह। वन लाइन लीव करेंगे, नंबर फाइव पे आएंगे, नंबर फाइव पे हम लिखेंगे बेटा आ। क्या लिखेंगे? आ। फिर बीच में हम ब्लैंक छोड़ देंगे और अह के नीचे हम लिखेंगे ई। क्या लिखेंगे? ई। अब देखिए बेटा दोनों तरफ हमने लिख दिया, यानी कि हमने इसमें अब फिल करना है, इसलिए इसका नाम क्या है, इस एक्सरसाइज का नाम है बीच का वर्ण लिखो, यानी कि बिटवीन में आपको लिखना है। तो अब हमने यहाँ पर देखना है, ये है अ और यहाँ पर है ई। अब हमने इसके बिटवीन में लिखना है, यानी कि अ के आफ्टर क्या आएगा और ई के बिफोर क्या आएगा, इन दोनों के बीच में। तो आप यहाँ पे से भी हेल्प ले सकते हैं। अब आपने देखना है कि इन दोनों के बीच में यानी कि बिटवीन में कौन सा वर्ण आ रखा है। तो हमारा आ रखा है यहाँ पे आ, तो हम यहाँ पे क्या फिल करेंगे बेटा? आ। ठीक है, और जब आप इसको फिल कर दोगे फिर इसके नीचे आपने क्या करना है, अंडरलाइन करना है। क्या करना है? अंडरलाइन। तो आपने यहाँ पे क्या किया, फिल आ, और फिर इसके नीचे किया अंडरलाइन। अब आप मुझे बताएंगे बेटा कि आ से क्या होता है? आम होता है। क्या होता है? आ से आम होता है। अब फिर से आप वन लाइन लीव करोगे और नंबर टू पे आएंगे। अब आप देखेंगे यहाँ पर हमने लिखा है उ और यहाँ पे हमने लिखा है री। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं हमने लिखा है उ और लिखा है री। अब आपने देखना है इन दोनों के बिटवीन में यानी कि बीच में कौन सा वर्ण आ रखा है। तो यहाँ पे आ रखा है ऊ, ऊ को फिल करोगे तो यह हमने ऊ को फिल कर दिया। अब हम इसके नीचे क्या करेंगे, अंडरलाइन करेंगे। और ऊ से बताओ बेटा, ऊ से क्या होता है? ऊन होता है। ठीक है, अब बेटा वन लाइन आप लीव करोगे, नंबर थ्री पे आएंगे। नंबर थ्री पे लिखा है ए और यहाँ पे लिखा है ओ। अब आपने देखना है इन दोनों के बिटवीन में क्या आएगा। तो आप यहाँ पे भी देख सकते हो, यहाँ पे ए और यहाँ पे है ओ। आपने देखना है इन दोनों के बीच में यानी कि बिटवीन में क्या आ रखा है। तो यहाँ पे आ रखा है ऐ, तो हम यहाँ पे क्या फिल करेंगे, ऐ को फिल करेंगे। अब इसके नीचे हमने क्या करना है, अंडरलाइन करना है। और इसके बाद बेटा आप मुझे बताइए कि ऐसे क्या होता है, ऐनक होता है। क्या होता है? ऐनक होता है। फिर से आपने वन लाइन लीव करनी है। नंबर फोर पे हमने लिखा है बेटा औ बीच में हमने छोड़ रखा है डैश और फिर हमने लिख रखा है अह। अब हमने देखना है कि इन दोनों के बिटवीन में क्या आएगा। तो आप यहाँ पे से हेल्प ले सकते हो। यहाँ पे लिखा है हमने औ, जो कि यहाँ पर भी है, और फिर लिखा है हमने अ। अब आपने देखना है इन दोनों के बिटवीन में क्या आ रखा है। तो यहाँ पे आ रखा है अंग, यहाँ पे अंग को लिखेंगे, फिर हम इसके नीचे अंडरलाइन कर देंगे। अब आप मुझे बताइए अंग से क्या होता है? अंगूर। क्या होता है बेटा? अंगूर। ठीक है, अब आप वन लाइन लीव करोगे, नंबर फाइव पे आएंगे। नंबर फाइव पे हमने लिखा है आ, और फिर यहाँ पे डैश छोड़ रखा है और फिर लिख रखा है हमने ई। तो आ और ई के बिटवीन में क्या आएगा? आप यहाँ पे भी देख सकते हो आ और यहाँ पे है ई, इन दोनों के बिटवीन में आ रखा है ई। क्या आ रखा है? ई। तो हमने यहाँ पे क्या फिल करना है? ई। ई के नीचे फिर क्या करेंगे? अंडरलाइन। और ई से क्या होता है बेटा? इमली। क्या होता है ई से? इमली। ठीक है, और बेटा ये एक्सरसाइज हमने आपको समझाई है, ऐसे ही आप और एक्सरसाइज भी खुद सॉल्व करोगे। हम प्रैक्टिस एक्सरसाइज लेके आ रखे हैं, ये आप देख सकते एक्सरसाइज यहाँ पर प्रैक्टिस वर्क डाल रखा है। इसके बाद आपकी नंबर टू एक्सरसाइज जो कि आपने खुद फिल करना है। ये आपके पेरेंट्स आपके पास लिख के देंगे, काउंटिंग डाल कर देंगे, लाइन खींच कर देंगे, उसके बाद आपने यहाँ पर फिल करना है। ठीक है, उसके बाद ये है बेटा आपकी नंबर थ्री एक्सरसाइज। ठीक है, और फिर ये है आपकी नंबर फोर एक्सरसाइज। तो आपको मैंने पहले एक्सरसाइज में भी बताया, ये आपको पेरेंट्स लिख के देंगे, काउंटिंग डाल कर देंगे, आपने यहाँ पर लिखना है और बीच में आपने पहले ब्लैंक छोड़ देना है। ठीक है, उसके बाद आप देखोगे बेटा, आप अपने सामने अपनी नोटबुक पे पूरी वर्णमाला भी लिख सकते हैं, कहाँ से? अ से और अह तक, वहाँ से आप हेल्प ले सकते हो। जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, यहाँ पे हमने पूरी वर्णमाला ले रखी है, तो आप इसकी हेल्प से यहाँ पर फिल कर सकते हो। अच्छी अच्छी हैंड राइटिंग में करेंगे, साथ साथ में वर्णों को पहचानने की कोशिश भी करेंगे और इसे आप लर्न भी करोगे। ठीक है, okay, thank you. Next video में फिर मिलेंगे।